बॉलिवोड में जब भी कोई नया स्टार किड अपना करियर शुरू कर रहा होता है तो नेपोटिजम यानि भाई भती जावाद की बहस तेज हो जाती है इसमें कोई शक नहीं है कि स्टार किड्स को लाइट्स, कैमरा और अक्शन विरासत में मिलने की वजह से शुरूआदी संघर्श का सामना नहीं करना पड़ता मगर अंतिम फैसला तो जनता का ही होता है जो अपना हीरा चुनते समय इस बात को याद नहीं रखती कि फला एक्टर या फला एक्टरिस किसी सूपरस्टार का बेटा या बेटी है जो जनता का दिल जीता है वो ही जमाना जीता है स्टार किट्स को अपने पेरेंट्स की लेगेसी का बोज और दर्शकों की अपेक शाएं पहली ही फिल्म से पाकेज के रूप में मिलती हैं और जब ये उम्मीदों पर खरे नहीं उतरते तो दर्शक भी इन्हें ठुकराने में देर नहीं लगाते ऐसे ही कुछ अक्टर्स जिन्हें फिल्मी दुनिया विरासत में मिली मगर इस दुनिया में इनकी मौझूदगी महस गेस्ट अप्पियरंस बनके रहे गई ये महमान की तरह कभी-कभी दिखाई देते हैं और फिर गायब हो जाते हैं आईए जानते हैं ऐसे ही आक्टर्स के बारे में पूरू राजकुमार बात आक्टिंग के साथ स्टाइल और डायलोग बाजी की हो तो राजकुमार के सामने शायर ही कोई ठहर सके उनके बेटे पूरू राजकुमार ने 1996 की फिल्म बाल ब्रहमचारी से बॉलिवड में कदम रखा मगर राजकुमार जैसा असर वो पैदा नहीं कर सके आखरी बार वो अजे देवगन की फिल्म आक्शन जैक्सन में दिखाई दिये थे उससे चार साल पहले सलमान खान की फिल्म वीर में भी पुरू नजर आये थे जायद खान अपने दौर के हांसम आक्टर प्रोडियूसर संजे खान के बेटे जायद खान ने 2003 में फिल्म चुरा लिया है तुमने से फिल्मी पारी शुरू की थी मगर जायद का करियर भी उस तरह शेप अप नहीं हुआ जैसा एक स्टार किट का होना चाहिए जायद का परदे पर आना जाना लगा रहता है बत और लीड उनकी आखरी फिल्म 2015 में आई शराफत गई तेल लेने है राहुल खन्ना विनोद खन्ना के छोटे बेटे राहुल खन्ना बॉलिवड में गेस्ट अप्पेरंस ही देते हैं राहुल की आखरी स्क्रीन प्रेजन्स 2014 की फिल्म फायर फ्लाइस है इससे पहले वो लव आजकल और वेक अप सिट में भी नज़र आये थे जो 2009 में रिलीज हुई थी लव सिन्हा शत्रुगन सिन्हा ने अपनी फिल्मों और परसनालिटी के जरिये अलग ही मुकाम पाया है लेकिन उनके बेटे लव सिन्हा का करियर पहली फिल्म के बाद ही ठहर गया लव ने 2010 की फिल्म सदिया से डेब्यू किया मगर उनका करियर कुछ साल भी नहीं चला हालाकि डेब्यू के साथ साल बाद लव को जेपी दत्ता की फिल्म पल्टन मिली जो इसी साल रिलीज हो रही है फिल्म प्रेडियूसर डायरेक्टर हैरी बावेजा के बेटे हर्मन बावेजा ने 2008 में लव स्टॉडी 50-50 से डेब्यू किया था इसके बाद वो 2009 में What's Your Rashi और Victory में भी नज़र आए हर्मन को आखरी बार 2014 में धिश्कियाओं में परदे पर देखा गया था मगर इस फ्लॉप के बाद हर्मन अभी तक परदे पर नहीं लोटे है जाकी भगनानी जाकी भगनानी मश्हूर प्रेडियूसर वाशु भगनानी के बेटे है जाकी ने 2009 की फिल्म कल किसने देखा से बतोर हीरो पारी शुरू की जाकी आखरी बार 2015 की फिल्म Welcome to Karachi में अर्शद वार्सी के साथ परदे पर देखे थे फिल्हाल वो कभी कबार शॉर्ट फिल्म्स में देख जाते है मिफ्नचकरवर्ति हिंधी सिनमा में न अक्टर्स में शामिल है जिन्होंने अपने टालेंट से नाम कमाया है मगर बेटे महाक्षय चकरवर्ति पापा की कामियावी और शौहरत से बहुत पीछे रह गए अगर महाक्षे आज भी बॉलिवट के गेस्ट स्टार ही हैं। फर्दीन खान फिरोस खान के बेटे फर्दीन खान ने 1998 की फिल्म प्रेम अगन से बॉलिवट में डेब्यू किया। शुरू से ही फर्दीन का करियर वो रफ़तार नहीं पकड़ सका जिसकी उन्हें उम्मीद थी। फर्दीन 2010 की फिल्म दूलहा मिल गया में आखरी दफ़ा परदे पर दिखाई दिये थे। फिल्हाल बता और ली डाक्टर उनकी वापसी की संभावनाएं बहुत कम है।